जरा ध्यान से देखो, अभी मैं जो आपको दिखा रहा हूं 148 मिलियन सब्सक्राइबर, वो भी सिर्फ और सिर्फ 188 वीडियोस अपलोड करके इस चैनल ने अब तक कंप्लीट कर लिया है। अगर आप इसके रिसेंट वीडियोस को देखोगे तो रिसेंट वीडियो में भी 2 से 4 मिलियन तक व्यूज आता है और इसके जो पॉपुलर वीडियो है उसमें तो 40-50 मिलियन तक व्यूज जा चुका है। लेकिन आखिर ये लोग ऐसा क्या बनाते हैं, चलो मैं अभी आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूं।
अब मैनेजर को लग रहा था कि बस वॉच चोरी हुई है, तो मेहुल इतना श्योर कैसे हो सकता है कि एक पेंटिंग भी चोरी हुई है? सोचिए सोचिए लॉजिकल आर्मी।
तो जैसा कि आपने देखा, ये क्राइम थ्रिलर Animated स्टोरीज बनाते हैं, इस वजह से इनके वीडियोस पे इतना ज्यादा व्यूज आता है। लेकिन मैं अगर आपको ये बताऊं कि ये Animation बनाना या फिर ऐसे वीडियोस बनाने की आपको कोई जरूरत ही नहीं है, आप बस अपने मोबाइल से ही ऐसा वीडियो बना सकते हो। देखो, असल में एक्चुअली ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो कि एक गेम है और आप उस गेम को खेलकर उसके वीडियो रिकॉर्ड करके Youtube पर अपलोड कर सकते हो। जैसे कि आपने Youtube पर बहुत सारे गेमिंग Youtube चैनल को देखा होगा जहां पे लोग गेम खेल के उस वीडियोस को अपलोड करते हैं Youtube चैनल पे। और इसी तरह से आपको ये एक गेम देखने को मिलता है जिसके अंदर आपको डिटेक्टिव के गेम्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें आप खेल के उसी को अपलोड कर सकते हो Youtube पर। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में चैनल दिखाया, वो भी यही काम करते हैं। अब यहाँ पर मैंने खुद एक वीडियो बनाया है, तो आप मेरे वाले एग्जाम्पल वीडियो को भी चलो देख लो। मेहुल देखता है अचानक से सभी लोग बेहोश होने लगते हैं। मेहुल का भी सर चकराने लगता है, तो वो सामने पड़ा हुआ एक मास्क देखता है और उस मास्क को अपने चेहरे पे लगा के अपने कार के तरफ आगे बढ़ने लगता है। तो एग्जैक्टली आप भी ऐसे ही वीडियो बना सकते हो, चाहे आप शॉर्ट वीडियो बनाओ या फिर बड़े वीडियो, आपको मिलियंस में व्यूज मिलेगा। पूरा तरीका आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, कहां से आपको ऐप डाउनलोड करना है, कैसे आपको उसे रिकॉर्ड करना है, कैसे स्क्रिप्टिंग करनी है, कैसे शूट करना है, कैसे एडिट करना है, सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस Youtube चैनल पर। ऑनलाइन से लेकर Youtube, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जिसके बारे में भी आप कुछ भी जानना चाहते हो, सारी चीजें आपको इस Youtube चैनल पे मिल जाएगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और दोस्तों, अगर आपको मुझसे बात करना है या फिर मुझे कोई भी मैसेज करना है या फिर आपको Youtube के बारे में कुछ भी जानना है, तो आप क्या करो कि इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करो, हमारे Telegram का चैनल आएगा। Telegram पे जाके Telegram को ज्वाइन कर लो। वहां पे मैं लाइव वीडियोस करता रहता हूं, आप मुझसे क्वेश्चन वगैरह पूछ सकते हो। इसके अलावा आपके चैनल को Grow करने के लिए जो बैकग्राउंड म्यूजिक, साउंड इफेक्ट कुछ भी चाहिए होता है, सब कुछ आपको Telegram पर मिल जाएगा।
Youtube के बारे में सारी चीज़ें आपको Telegram पे मिल जाएगी, जो जो मैं इस्तेमाल करता हूं सब कुछ। तो जाके Telegram को जल्दी से ज्वाइन कर लेना। तो ऐप को डाउनलोड कैसे करना है, अभी जो आप वीडियो देख रहे हो यहाँ पे मोड वाले बटन पे क्लिक करना है, नीचे जाओगे ऐप डाउनलोड लिंक मिलेगा, इस पे बस आपको क्लिक करना है। तो ये आपको सीधे ले जाएगा हमारे Telegram चैनल पे। मैंने बोला ना सब चीज़ आपको Telegram चैनल पे मिलेगा, तो ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे ज्वाइन का बटन मिलेगा, इसे आप ज्वाइन कर लेना। इसी तरह जो आपने अभी वीडियो देखा उसी का थंबनेल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और नीचे ऐप का लिंक मिलेगा, बस यहाँ पे क्लिक करना और उसके बाद डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से। तो जैसे ही हम ऐप को डाउनलोड करके ओपन करते हैं तो हमें स्टार्टिंग में ही बताया जाता है कि ये जो है दोनों औरत फाइट कर रही है, लेकिन अभी हमें बताना है कि इन दोनों में से इस बच्चे का असली माँ कौन है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है, जो भी क्वेश्चन लिखा हुआ है इसका आंसर हमें देना है। तो हम नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद मैं इसके माँ को चुन लेता हूँ। ये वाली इसकी माँ है, आर्या उसकी माँ है। क्यों है आर्या उसकी माँ? क्योंकि पीछे आप फोटो देख सकते हो, फोटो में जो है बच्चे के साथ आर्या का तस्वीर लगा हुआ है, इसलिए आर्या उसकी माँ है। तो देख लो इस तरह से हमने इस वीडियो को जो है रिकॉर्ड कर लिया है। अब इसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे और इसी तरह से एक एक करके हम वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। अभी देख सकते हो ये बच्चा जो है पूरा गीला हो चुका है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा एक एक करके। यहाँ पे 320 आपको वीडियो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे सेटिंग पे जाता हूँ, यहाँ पे इंग्लिश के जगह हिंदी लैंग्वेज को चूज कर लेता हूँ क्योंकि हम हिंदी में वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो हम हिंदी लैंग्वेज को चूज कर लेते हैं। आप खुद के वॉइस से भी वीडियो बना सकते हो, एआई वॉइस से भी बना सकते हो। हम सेटिंग को कट कर देते हैं। भाषा यहाँ पे चुनने के बाद यहाँ पे आपको और भी अलग-अलग गेम देखने को मिलेंगे, इन सारे गेम को भी इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको अलग-अलग लेवल देखने को मिलेगा, जो चाहे आप लेवल में गेम खेल सकते हो, ठीक है ना। अलग-अलग लेवल के अलग-अलग गेम खेल सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो हर तरह का लेवल आपको देखने को मिल जाएगा, तो जो चाहे खेल सकते हो। यहाँ पे डे वन से लेकर डे फोर्टीन तक है, चौदह दिनों तक का आपका वीडियो यहीं से तैयार हो जाएगा। इसी तरह से आपको अलग-अलग कैटेगरी मिलेगी, मतलब पूरे एक साल का वीडियो आपका तैयार हो जाएगा यहाँ से। अब देख सकते हो यहाँ पे लड़की जो है ये एक सेलिब्रिटी है, ठीक है। तो इस सेलिब्रिटी का अभी जो है खून हो जाता है, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है। और आपको इन सारे जो है वीडियोस के जो है स्क्रीनशॉट भी लेना है और उसी के साथ इसको वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी करना है। अब स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपके मोबाइल में पहले से कोई ना कोई स्क्रीन रिकॉर्डिंग होगा, या फिर दोस्तों आप प्ले स्टोर से स्क्रीन रिकॉर्डिंग नाम के एप्लीकेशन को सर्च कर सकते हो। जैसे कि मेरे मोबाइल में मैं ऊपर से नीचे की तरफ यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग नाम का एक ऐप है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को स्क्रीन रिकॉर्डिंग का बटन देखने को मिलता है और उसके बाद मैं यहाँ पे स्टार्ट और यहाँ पे चालू करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ, ठीक है। आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि जब ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है तो बटन नहीं दिखता है, ठीक है ना, लेकिन मेरे मोबाइल में यहाँ पे दिख रहा है। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी मैं करता रहूंगा और एक एक करके सारे फोटोज भी लेता रहूंगा, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ लिखा हुआ है ना इसी चीज़ का हम एआई ऑडियो बना देंगे, तो हमें कुछ बोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो यहाँ पे चलो हम नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं और इन, इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपकी आंखों के सामने दे के दिखाता हूं। तो लड़की का कॉन्सर्ट चल रहा होता है, तो इसका भी मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूं। इसी तरह से हर एक पेज का आपको स्क्रीनशॉट लेना है जहां पर भी अलग-अलग चीज लिखा हुआ हो। कॉन्सर्ट के बाद कुछ लोग लड़की से मिलने आते हैं, ठीक है। उसके बाद अचानक से यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, लड़की की मौत हो जाती है। यहाँ पे आप ध्यान से देखना, ठीक है ना, यहाँ पे वीडियो के अंदर ही आपको सारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। लड़की की मौत हो जाती है, लेकिन इसको मारा किसने? अब इसी तरह से एक एक करके हम जो है सारे लोगों का चेक करेंगे कि कौन यहाँ पे मर्डरर हो सकता है। इसके बाद डिटेक्टिव मेहुल को बुलाया जाता है। मेहुल यहाँ पे मेन कैरेक्टर है जो कि हर मुजरिम जुर्म होने के बाद हमेशा पहुंच जाता है, क्योंकि ये एक डिटेक्टिव है। अब मेहुल इन सबको लाइन पे खड़ा करके सबसे एक एक करके सवाल पूछता है कि कौन कब मिला था इस सुपरस्टार के साथ और कैसे बात हुआ था इनका। तो एक एक करके सुपरस्टार बताती है। पहले वाले बताती है कि मैंने जो है फोटो क्लिक किया था, इसके साथ बातचीत की थी। आप जो है वीडियो को ध्यान से देखोगे तो आपको आंसर खुद मिल जाएगा। उसके बाद दूसरी वाली बताती है कि मैंने भी फोटो वोटो क्लिक किया था और कुछ बातें की थी। तीसरा वाला भी उसी तरह से बताता है कि फोटो वोटो क्लिक किया था और बातें की थी। अब जब तीनों बात कर लेते हैं तो उसके बाद डिटेक्टिव यहाँ पे जो है पकड़ लेता है असली चोर को। लेकिन आपको पहले बताना पड़ेगा कि यहाँ पे चोर कौन है। तो चोर है ये दूसरी नंबर वाली, क्योंकि टाइम आप देख सकते हो सबसे आखिर में यही मिली थी इस स्टार के साथ जब ये जिंदा थी, और इसके मिलने के बाद ही उसकी मृत्यु हो गई। तो यही जो है असली मर्डरर है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको आंसर देना है, उन सबको रिकॉर्ड करके रख लेना है। इसी तरह से हर एक लेवल पे आपको अलग-अलग जो है क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे सुपरमार्केट में एक चोरी हो गई तो चोर कौन है, इस तरह से बता सकते हो। इसके अलावा और भी मैंने कुछ सारे गेम खेले थे जहाँ दिखा देता हूँ। पहले चोर को ढूंढ लिया था और यहाँ पे देख सकते हो चोर कौन से घर पे जाएगा, ठीक है, चोरी करने के लिए। तो ये इस घर में लाइट जल रहा है, इस घर में लाइट जल रहा है तो नहीं जाएगा। यहाँ पे जिस घर में लाइट नहीं जल रहा है यानी कि उसके अंदर कोई इंसान नहीं है अभी, तो वो उस वाले घर पे जाएगा। इसके अलावा देख सकते हो यहाँ पे और भी कई सारे आपको भर भर के मिल जाएगा। जितना ज़्यादा आप गेम खेलोगे उतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे ये टॉपिक बनता जाएगा, ठीक है। एट दी एंड आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपका दिमाग एकदम घुमा देंगे, तो इससे आपका वीडियो भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता जाएगा। जैसे कि इस वाले गेम को हम स्टार्ट करते हैं, ये किडनैपिंग का गेम है, ठीक है। तो यहाँ पे एक साइंटिस्ट जो है एक एक्सपेरिमेंट कर रहा होता है। ये सब कुछ आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। और वो साइंटिस्ट एक औरत को किडनैप करता है अपने एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है। उसके बाद वो अपने इस वैक्यूम के अंदर अपने उस लेडी को डाल देता है एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है, क्योंकि वो उसका क्लोन बनाना चाहता है, डुप्लीकेट बनाना चाहता है। इसके बाद साइंटिस्ट उसके बेटे को कॉल करता है और कहता है कि तेरी माँ मेरे पास है, जल्दी आ जा। अब वो कहता है कि तुझे इन सब में से अपनी माँ को पहचानना है, ठीक है। तो अभी आप बताओ कि इसका जो है सही आंसर क्या है, ठीक है।
तो आप आंसर बताओ कि उसकी असली माँ कौन है। अगर आप ध्यान से थोड़ा सा सोचोगे समझोगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसकी असली माँ क्या है, कौन है। आप कमेंट करके बताओ कि आपको इसका आंसर मिला कि नहीं। बाकी मैं अभी आपको बता देता हूं, इसकी असली माँ सी थर्ड नंबर वाली है, ये सी नंबर वाली, ठीक है, क्योंकि इसके बाल आप देख सकते हो उस बच्चे के साथ इसके बाल मैच होते हैं भूरे कलर के। इसी तरह से ड्रैकुला वाली स्टोरी मिलेगी, तो हर तरह की स्टोरी मिलेगी, ठीक है ना। इसका अगर आप वीडियो बनाते हो तो बहुत अच्छा खासा वीडियो आपका वायरल होगा। तो इस तरह से आपको रिकॉर्डिंग कर लेना है। अब बाकी का प्रोसेस मैं आपको आगे दिखाता हूं। अब आपके फोन में आपको अपना ब्राउजर ऑन करना है, गूगल क्रोम ऑन करना है, यहाँ पे स्कैन वाले बटन पे जाना है, कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको सीधे एक एक करके फोटो यहाँ पे अपलोड करना है, जिस भी फोटो का आपने जो है स्क्रीनशॉट लिया था। अब जैसे ही अपलोड करोगे ना, यहाँ पे जो ये टेक्स्ट है, ठीक है ना, ये जो टेक्स्ट है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब हम इस टेक्स्ट को क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इस टेक्स्ट पे एक बार क्लिक करूंगा और उसे कॉपी करके यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूं नोटपैड में। वापस जाता हूं, दूसरे वाले फोटो को डालता हूं, उसके बाद इसके टेक्स्ट को भी हम यहाँ पे थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसके बाद कॉपी करके नोटपैड पे पेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी स्टोरी के लिए जो है स्क्रिप्ट तैयार हो जाएगा। अपने हिसाब से भी आप स्क्रिप्ट लिख सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको ऑडियो दो तरह से बना सकते हो, या तो आप खुद कैमरे के सामने खड़े होकर मेरे तरह बोल सकते हो और उसके वीडियो के किसी एक कोने में अपना वीडियो लगा सकते हो, पूछ सकते हो लोगों से कि इसका आंसर क्या हो सकता है। इसके अलावा आप सिर्फ और सिर्फ ऑडियो बना सकते हो, ठीक है ना। ऑडियो खुद का रिकॉर्ड कर सकते हो, स्क्रिप्ट लिख लेना कि ऐसे ऐसे मैं यहाँ पे बोलूंगा, इस इस तरह से क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर पूछूंगा। इसके अलावा आप जो है इलेवन लैब से जाके अपना ऑडियो बना सकते हो। जो हमने क्वेश्चन वगैरह वहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट लिया था वही क्वेश्चन डालेंगे और वही क्वेश्चन ऑडियो बना के दे देगा एआई। इलेवन लैब्स नाम के एआई पे जाके बस आपको वो क्वेश्चन डाल देना है, उसका वो ऑडियो बना के दे देगा। यहाँ पे आप चूज कर सकते हो कि आपको लड़की का आवाज़ चाहिए, लड़के का आवाज़ चाहिए, हर तरह का, हजारों तरह के लोगों के आवाज आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि एकदम असली इंसान जैसा लगता है। जहां तक एडिटिंग की बात है तो आप मोबाइल में कैपकट वगैरह में भी एडिटिंग कर सकते हो, या फिर दोस्तों जो जहां पे भी आप एडिटिंग आता है करना वहां पे कर सकते हो, या फिर आप लैपटॉप में भी कर सकते हो। अगर आपको एडिटिंग नहीं आती है तो भाई ये सब काम करके कोई फायदा नहीं, पहले जाके एडिटिंग सीखो। मैं हमेशा आपको बताता हूँ, दूसरों की तरह उल्लू नहीं बनाता। जब तक एडिटिंग नहीं सीखोगे तब तक कोई फायदा नहीं है। तो एडिटिंग सीखने के बाद मैं आपको कैपकट जो है फिल्मोरा में दिखाता हूं अपने जो है लैपटॉप में। सेम टू सेम प्रोसेस यही रहेगा। नीचे जो आपने ऑडियो बनाया है उसे लगाना है, उसके ऊपर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगाना है, उसको जो है थोड़ा जूम करके अपना अगर शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हो तो शॉर्ट वीडियो बना सकते हो लंबा करके। अगर आप जो है लॉन्ग वीडियो बनाना चाहते हो तो सिक्सटीन इस टू नाइन के रेशियो में जो है लंबे फॉर्मेट में, Youtube के फॉर्मेट में वीडियो बना सकते हो। बाकी और कुछ नहीं करना, वीडियो को एक्सपोर्ट करो और Youtube पे जाके अपलोड करो, बस सीधा सा काम है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको दिखाया, मैंने बस आपको एग्जाम्पल के लिए इस वाले गेम को खेलकर दिखाया। इसके अलावा आपको प्ले स्टोर पे, ऑनलाइन पे ऐसे बहुत सारे गेम मिल जाएंगे, जो भी आपको पसंद आता है उसे आप डाउनलोड करके सेम टू सेम इसी तरह गेम वगैरह खेल के उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके अपना एक खुद का चैनल बनाकर उस पर अपलोड कर सकते हो। फिलहाल अगर अभी आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।